Hi friends, welcome back to my channel Ananya the dazzling star. I am Ananya. Today is Sunday. आज Sunday है तो Sunday के दिन नो पढ़ाई, सिर्फ खेल। सो Sunday is funday. तो आप तो Sunday और funday से समझ चुके होंगे कि आज मैं कौन सा वीडियो लाई हूँ। आज मैं खेल खेल में एक वीडियो बनाऊंगी। आज मैं आप सभी को मेरे स्टडी टेबल की एक लैंप की unboxing करके दिखाऊंगी। क्या आप मेरे साथ आओगे? मुझे पता था कि आप Sunday is funday सुनकर मेरे साथ आओगे ही। और एक बात मेरे स्टडी टेबल के लैंप के ऊपर कि मैंने मेरे स्टडी टेबल को हमारे लोकल स्टोर से लिया है, पर अगर आप इसे ऑनलाइन से लेना चाहो तो भी ले सकते हो। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से जाकर चेक कर लेना। चलो स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है हमारे लैम्प का बॉक्स। ये फ्रंट है हमारे लैम्प के बॉक्स का। यहाँ पर कुछ लिखे हुए हैं चीज़ें, और आप यहाँ पे देख सकते हैं लैम्प हमारा कितना क्यूट लग रहा है। हम इसको ओपन करके भी देखेंगे। हम्म, यहाँ पर बहुत सारे पेजेस हैं और ये काफ़ी कलर उसमें मिलता है। आपको ये टेडी बियर में भी मिल सकता है और वो अलग-अलग कलर में, आपको ब्राउन में भी मिल सकता है और पिंक में भी मिल सकता है। तो यहाँ साइड में इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं कि हमें इसे कैसे बनाना है। ये दूसरे भाषा में लिखे हुए हैं इसलिए मैं इसको पढ़ नहीं पा रही हूँ, पर मैं आपको ये बता दूंगी कि इसे कैसे जॉइन करना है। मैं इसे, अ, मुझे ये मेरे अंकल ने दिया था मेरे बर्थडे पर। मैं उनके साथ गई थी लेने, तो वो है। और इसका प्राइस मैं आपको लास्ट में बता दूंगी, इसलिए एंड तक ज़रूर देखना। तो चलो इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर टेप लगा हुआ है, उसको निकालते हैं। ओके, तो मैंने इसको ओपन कर दिया। तो फ्रेंड्स, आप जैसे कि देख सकते हैं, हमें अपने, अ, लैम्प का पार्ट्स मिल चुका है। तो ये सबसे टॉप में रखा हुआ है। सो फ्रेंड्स, ये हमारे लैम्प का सबसे टॉप पार्ट है, आप देख सकते हैं। इसको साइड में रख देते हैं। और ये हमारा लैम्प का सबसे नीचे का पार्ट, आप देख सकते हैं कितनी क्यूट लग रही है ना। ये हमें किटी में मिली है। तो यहाँ पर एक स्विच बोर्ड जैसा भी है, आप इसे लगाकर इसे ऑन कर सकते हो। मैं आपको बताऊंगी इसे कैसे ऑन ऑफ करना है। ओके, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं एक पार्ट है, कुछ लंबा सा है। मैं आपको बताऊंगी इसे कैसे जॉइंट करना है। और यहाँ पे बुक भी दी गई है, ये बताने के लिए स्टडी टेबल का लैंप है। एक बल्ब की सबसे मेन पार्ट है लैंप का। बॉक्स को साइड में रख देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसको ज्वाइन करते हैं। पहले हम इस स्ट्रिप जैसी चीज़ को लेंगे, इसे यहाँ पर लगा देंगे। ये ठीक से नहीं लगेगा, ये घूमता ही रहेगा, ये जॉइंट नहीं होता है। उसके ऊपर हम बल्ब लगा देंगे, यहाँ पर बीच में स्पेस दिया हुआ है। अब हमें सबसे टॉप पार्ट को लगाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर होल्स दिए हुए हैं। मैं इसको इन स्टिक पर लगा दूंगी। पहले हम ऐसे करेंगे। ये आप देख सकते हैं मैं इसको कैसे जॉइंट कर रही हूँ। नेक्स्ट साइड से भी हम ऐसे ही जॉइंट कर देंगे इसको। तो ये जॉइंट हो चुका है। अब हम बुक को लेंगे। हमारी किटी के यहाँ पर एक होल है, यहाँ पर हमें बुक को अटैच करना है। तो फ्रेंड्स आप जैसे कि देख सकते हैं हमारा लैंप रेडी हो चुका है। अब हम इसको स्विच बोर्ड से लगाकर देखेंगे कि ये ऑन ऑफ होता भी है या नहीं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ कि ये यहाँ पर जो स्विच बोर्ड जैसा यहाँ पर दिया हुआ है इसको कैसे यूज़ करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक रेड कलर का स्विच बोर्ड का स्विच जैसा लग रहा है। यहाँ पर एक वाइट डॉट दिया हुआ है। अगर हम इस तरफ से इसको ऐसे करेंगे तो हमारा स्विच ऑन हो जाएगा, लेकिन यह स्विच बोर्ड पर कनेक्ट होना चाहिए। तो चलिए फिर हम इसको लगाते हैं। तो फ्रेंड आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर मेरा लैंप है, इसका स्विच बोर्ड हम यहाँ से कनेक्ट कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं इसको अटैच कर देती हूँ। ओके, पर मैंने लगाया है क्योंकि यह ऑन नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका स्विच ऑन नहीं है। पर अगर स्विच ऑन है तो ध्यान रखना इसको यूज़ मत करना, अपनी मम्मी के साथ ये करना, कभी भी यह काम अकेले मत करना। मेरी मम्मी पास में है और स्विच बोर्ड ऑन नहीं है, इसीलिए मैंने इसको नहीं लगाया है। लेकिन जब भी मैं स्विच बोर्ड लगाऊंगी तो मैं मेरी मम्मी को बुला रही हूँ। तो चलो मम्मी को बुलाते हैं। मम्मी इधर आओ, स्विच बोर्ड कनेक्ट कर दो। मेरी मम्मी आ रही है, वो आकर लगा देंगी।
तो फ्रेंड्स, आप जैसे कि देख सकते हैं हमारा स्विच बोर्ड मेरी मम्मी ने इसको ऑन कर दिया है, लेकिन फ्रेंड्स यह हमारे बॉक्स के साथ नहीं आया था। ये मेरे पापा ने मुझे दिया है ताकि मैं, अ, इसको जला सकूं। और ये मेरे टेबल के नीचे लगा हुआ है, आप देख सकते हैं ये मेरा टेबल है। मैंने इस स्विच बोर्ड में हमारे लैंप का स्विच लगा दिया है। अब हम इसको ऑन करते हैं, लेकिन ये भी मैं मेरी मम्मी से कराऊंगी। तो चलिए करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ऑन मेरी मम्मी ने कर दिया। अब हम लैंप को ऑन करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैंने मेरे लैंप को टेबल पर रख दिया है। अब हम इसको ऑन करते हैं। जो जैसे कि मैंने आपको बता दिया था कि हमें इसको ऑन कैसे करना है। आ, हमारा स्विच बोर्ड यहाँ पर है, हम इसको ऑन करते हैं। चलिए, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे लैंप इजीली चल रहा है और इससे काफ़ी ज़्यादा लाइट आ रही है। लेकिन इसे आप सुबह में यूज़ मत करना, आप लाइट ऑफ करके इसे यूज़ करना, तभी और अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड्स, मैं लाइट ऑफ करके भी आपको बता देती हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने लाइट ऑफ कर दिया। लाइट ऑफ करने से ये और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है, है ना, कितना क्यूट। इसे हम साइड में रखकर यहाँ पर आप अपनी कोई भी कॉपी या बुक्स रखकर आप उसे पढ़ सकते हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा लाइट में आ रहा है। ओह, मैं तो भूल ही गई कि मैंने तो आपको प्राइस नहीं बताया। चलो मैं आपको प्राइस बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, जब मैंने इसको परचेज़ किया था तो मुझे एक्चुअल रुपीज़ में ये 500 मिला। तो लेकिन क्या पता ऑनलाइन में आपको इसका और थोड़ा सा ज़्यादा या फिर कम रेट में भी मिल सकता है। तो मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से ये ले सकते हैं। और आपको मेरा लैम्प कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना भी मत भूलना। तो च-, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.